Welcome back दोस्तों, क्या हाल है आप सबका? मैं उम्मीद करता हूं कि यार आप सब खैरियत से होंगे। तो गाइस जितने भी डार्लिंग prabhas के फैंस हैं उनके लिए गुड न्यूज पे गुड न्यूज लेकर आया हो। भाई डार्लिंग prabhas की अपकमिंग दो फिल्म्स यानी कि kalki एंड दी राजा साहब, दी राजा साहब को ही लेकर गाइस एक बहुत बड़ी अपडेट है। मैं कहता हूं मतलब अनएक्सपेक्टेड, मैं तो सोच भी नहीं सकता कि भाई साहब ऐसी चीज, ऐसा कंटेंट इतना टाइम पहले आ सकता है। यानी कि अगर मैं ये बोलूं कि राजा साहब के मेकर्स मारुति, जिसको हम इतना कहते थे कि ये वो नहीं नहीं, अब आकर गाइस मैं अगर ये बोलूं कि राजा साहब के मेकर्स जो हैं भाई साहब उनसे सीखना चाहिए kalki के मेकर्स को, तो ये गलत नहीं होगा। आप में से बहुत से भाइयों को अपडेट मिल चुकी होगी, जिनको नहीं मिली मैं कहता हूं आपको मजा ना आया तो गाइस पैसे वापस। इसी के साथ आज है सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल, kalki को लेकर क्या होने वाला है वो भी बताता हूं, क्योंकि कल भाई साहब जो हमारे चाचा है तारन आदर्श, उन्होंने गाइस जो स्टेटमेंट दी वो बहुत डेंजरस थी। मतलब मैं कहता हूं कि मैं हिल गया एक बार। तो क्या सारा सीन है कंप्लीट देखते हैं, बट उससे पहले वीडियो को लाइक मेरा भाई एंड चैनल को भी सब्सक्राइब ताकि ऐसी अपडेटेड वीडियोस आपको मिलती रहे। सो गाइज सबसे पहले हम द राजा साहब ऑफ कोर्स उसकी अपडेट देखेंगे, जिसकी रिलीज डेट भाई साहब जो कि है 2025 का फर्स्ट मंथ जनवरी जनवरी यानी कि पोंगल। अब गाइज देखो वो भी कंफर्म नहीं है कि भाई साहब तब रिलीज होगी नहीं होगी, तब क्या पता थोड़ी सी डिले हो जाएगी शूटिंग की वजह से, कंफर्म नहीं है ना। अभी तक तो हम जस्ट ये मान चुके हैं कि भाई सब संक्रांति पोंगल 2025 यानी कि पहले महीने जनवरी में हमें राजा साहब देखने को मिलेगी। बट now updates के अकॉर्डिंग इसका फर्स्ट सिंगल यानी कि पहला गाना बहुत जल्दी हमें देखने को मिलने वाला है। मतलब कि एक दफा सुनने में ना बड़ा कॉमेडी साउंड करता है कि भाई अभी किधर kalki अभी नहीं आई, आप लोग भाई साहब तो राजा साहब का पहला गाना रिलीज करने वाले हो, ये क्या मजाक चल रहा है। तो गाइस this is true, ये कोई फेक न्यूज नहीं है, this is 100। और मैंने ये मुझे कल जब पता चला ना तो मैंने समझा यार र्यूमर है, मजाक है, तो मैंने ना ऐसे ही टाल दिया। लेकिन मुझे कुछ भाइयों के मैसेजेस आए कि भाई साहब इस अपडेट्स पर भी देखो कि ये क्या हो रहा है। तो मैंने कहा यार मैं पता तो करूं क्या इतने ज्यादा मैसेजेस आ रहे हैं। तो जब मैंने न्यूज निकाली तो मेकर्स सचमुच गाने की शूटिंग कर रहे हैं। गाने की जो शूटिंग है उसको छोटा सा क्लिप भी आया है, मैं आपको यहां पर नहीं दिखा सकता, दिखाऊंगा तो आप सबको अच्छी तरह से पता है प्रॉब्लम हो सकती है। छोटा सा क्लिप आया, रामोजी फिल्म सिटी में भाई साहब गाना शूट हो रहा है और अपडेट्स के अकॉर्डिंग ये गाना जल्द रिलीज किया जाएगा। अच्छा, इसकी गाने की डेट अभी तक अनाउंस नहीं की गई है, लेकिन गाना मेकर्स रिलीज करने के मूड में है और क्या पता रिलीज कर भी दे। अब एक और चीज मुझे समझ में नहीं आ रही, इस गाने में डार्लिंग prabhas है या नहीं है? यस मेरा भाई, क्योंकि अभी मेरे पास जो अपडेट्स हैं उसके अकॉर्डिंग डार्लिंग प्रभास कल दी राजा प्रभा दी राजा साहब की शूटिंग में नहीं है। I think ऐसे ही मेरे पास कुछ अपडेट्स हैं। अभी तक वो भाई साहब kalki को लेकर बिजी चल रहे हैं, क्योंकि kalki का क्या सीन है आप सबको अच्छी तरह से पता है, सब कुछ ऊपर नीचे आज क्लियर हो जाएगा। अभी मैं आपको अपडेट्स बताता हूँ कि भाई साहब क्या क्या सीन है, क्या क्या होने वाला है। लेकिन द राजा साहब भाई साहब इसकी कमाल की अपडेट्स है और मैं फैन हो गया हूँ। मैंने कहा यार भाई साहब ये फिर सही है kalki से, जहां पर हम kalki की अपडेट्स मांग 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 के थके कि भाई मेकर्स कुछ तो दे दो भाई साहब, आप जस्ट हमें र्यूमर ही दे दो, पर दो सही। वहीं पर भाई साहब जो उधर है भाई मारुति, उन्होंने एक छोटा सा क्लिप भाई साहब डाल दिया, मतलब उन्होंने नहीं डाला लेकिन भाई साहब आ गया कि गाना शूट हो रहा है। यार ये तो कमाल हो गया। तो कहीं ना कहीं भाई साहब अगर गाना आ जाता है तो सरप्राइजिंग होगा और इससे फिल्म की यानी कि पता चल जाएगा कि किस तरफ जा रही है, क्या स्केल है भाई साहब, किस तरह के विजुअल्स है। यानी कि ये जरूरी नहीं कि गाना आए तो कुछ चीजें रिवील नहीं, गाना बहुत कुछ बता के जाता है। तो मैं एक्साइटेड हूं, आप हो या नहीं कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइएगा। Now move करेंगे kalki की तरफ। गाइस कल क्या हुआ, कल हमारे जो चाचा है तारन आदर्श, उन्होंने मतलब कि वैसे ही वो कभी-कभी ट्वीट करते रहते हैं, तो उन्होंने ट्वीट करके बताया कि अपकमिंग साउथ की जो चार बड़ी फिल्म्स हैं, चार बड़ी फिल्म्स, यानी कि वो है सबसे पहले kalki, उसके बाद पुष्पा, गेम चेंजर, एक और कौन सी थी, देवरा, कंगुआ नहीं देवरा, याद रखिए ये चार फिल्म्स भाई साहब, डार्लिंग प्रभास की फिल्म kalki, पुष्पा द रूल, उसके बाद गेम चेंजर एंड देवरा, इन चारों फिल्म्स के जो हिंदी थिएट्रिकल राइट्स हैं वो ए ए फिल्म्स अनिल साहब ने बाय कर लिए हैं। जो लोग अनिल के बारे में नहीं जानते मैं उनको बताता चलूं, अनिल साहब ने भाई साहब सालार की भी, अ, हिंदी राइट्स को बाय किया था। बहुत भाई सालार देख लो, मैं आपको एक बात बताऊं भाई, डंकी के जितने भी टोटल फुटफॉल है ना इंडिया के अंदर, उतने भाई साहब सालार के हिंदी फुटफॉल्स हैं, उसको कम मत समझो। मैंने आपको क्या बोला, उस टाइम सालार के को लेकर इतनी नेगेटिविटी फैलाई गई जिस वजह से भाई साहब वो फिल्म लगी नहीं तो 1000 करोड़ पक्का था मेरा भाई, 1000 करोड़ कहीं भी नहीं गया था। तो ए ए फिल्म्स ऊपर से जो उ-, अ, सालार से पहले आई थी एनिमल 900 करोड़ समथिंग भाई साहब, उसकी भी जो प्र-, मतलब थिएट्रिकल जो रिलीज किया था वो ए ए फिल्म्स ने किया था। नाउ अभी साउथ की चारों बड़ी फिल्म्स यानी कि पुष्पा द रूल कर लो, kalki कर लो, गेम चेंजर कर लो और उसके साथ भाई साहब अपना देवरा कर लो, सारी बड़ी फिल्म्स है और इन सारों के भाई साहब जो थिएट्रिकल राइट्स है वो ए ए फिल्म अनिल साहब ने बाय कर लिया है हिंदी मार्केट में, वो इस फिल्म को रिलीज करेंगे। कमाल होने वाला है। इतना नहीं, ऑफिशियल न्यूज ये भी आई कि जो ए फिल्म्स है उन्होंने हिंदी राइट्स बाय किए हैं, हिंदी थिएट्रिकल राइट्स बाय किए हैं kalki फिल्म के 75 करोड़ में। सालार फिल्म की भी इतनी में ही बाय हुए थे और अभी भाई साहब kalki की भी इतनी में ही बाय हुए हैं। देखो मैं सिंपल ये बोलूंगा, मुझे नहीं चाहिए कि डार्लिंग प्रभास हिंदी बेल्ट से 500 करोड़ ही करें। यस, मैं नहीं चाहता, मतलब हो जाए तो मैं कहता हूँ उससे बेस्ट कोई बात हो ही नहीं सकती। मैं सिर्फ ये चाहता हूं कि हिंदी ऑडियंस जो है वो डार्लिंग प्रभास की फिल्म को इस तरह से ट्रीट करे जैसे उन्होंने बाहुबली 2 के टाइम किया था। आप सोचो ना, बॉलीवुड की मूवीज तो अब आके 500 करोड़ कर रही है ना मेरा भाई। डार्लिंग प्रभास के आप रिकॉर्ड्स तो चेक करो ना, ये लोग रिकॉर्ड्स नहीं चेक करते भाई। पठान ने लास्ट ईयर 500 करोड़ किया, जवान ने लास्ट ईयर 500 करोड़ किया, या फिर मैं एनिमल की बात करूं उसने लास्ट ईयर 500 करोड़ किया, गदर 2 ने लास्ट ईयर 500 करोड़ किया। भाई बाहुबली 2 ने 500 करोड़ हिंदी मार्केट के अंदर तब किया था 2017-18 में, जब नाम ही नहीं था कि इम्पॉसिबल समझा जाता था बॉलीवुड में, तब डार्लिंग प्रभास 500 करोड़ हिंदी में कर चुके थे। तो ये कोई आम भैया नॉर्मल चीज नहीं है। सो now मैं कहता हूं कि 500 करोड़ भले ही ना हो कोई बात नहीं है, लेकिन जितना हो वो अच्छा हो, 200 करोड़ 300 करोड़, लेकिन वो ऐसे हो कि पब्लिक बोले कि हाँ भाई प्रभास ने बैक किया और ऐसा बैक किया है कि मजा आ गया। उसके बाद भाई साहब 500 करोड़ ऑटोमेटिकली चला जाएगा। डार्लिंग प्रभास के लिए हिंदी बेल्ट में 500 करोड़ की इतनी बड़ी चीज नहीं है। एक फिल्म तगड़ी निकली ना, मैं कहता हूं डार्लिंग प्रभास हिंदी बेल्ट में न्यू रिकॉर्ड्स क्रिएट करके जाएंगे, न्यू रिकॉर्ड 600 करोड़ 700 करोड़, ये होगा, देख लेना ये होगा। बॉलीवुड के किसी एक्टर ने ना किया, वैसे तो बॉलीवुड की अपकमिंग बहुत बड़ी बड़ी फिल्म्स आ रही है, वॉर 2 आ रही है, पठान 2 आ रही है, पठान वर्सेस टाइगर आ रही है, अगर वो कर पाई तो कर पाएंगी, मुझे बिलीव है, लेकिन वो ना कर पाई, डार्लिंग प्रभास कहीं नहीं गए भाई, देखते तो जाओ होने क्या वाला है। खैर दोस्तों ये तो बात होगी इस चीज की, लेकिन तारन तारश ने बड़ी मजे की बात की। उन्होंने जो जो फिल्म का नाम लिया, kalki का नाम लिया, पुष्पा का नाम लिया, देवरा का नाम लिया, गेम चेंजर का नाम लिया, आगे उनके मंथ्स भी बताए और उन्होंने kalki का मंथ बताया बाय, लेकिन मुझे इस पर बिलीव नहीं है। आज ऑफिशियल अनाउंसमेंट होगी, जैसी होगी आपका भाई आपको बताएगा कि क्या न्यूज है, लेकिन अभी तक के लिए इतना ही। Thanks for watching.